भारतिय बाजार में वाहन इंधन की गिमते आसमान छू रही हैं पेट्रोल डीजल से लेकर सी एंजी तक के दामों में तेजी से उच्छा ला रहा है देश में पेट्रोल डीजल के रेट तो प्रति दिन बढ़ी रही हैं साथी सी एंजी पर भी महंगाई अटेक कर रही है राज़ानी राष्टिय दिल्ली में कंप्रेस्ट नैचुरल गैस यानी सी एंजी के दाम फिर बढ़ा दिये गए हैं दिल्ली में सी एंजी गैस के दाम धाई रुपे प्रति किलो की बढ़त के बाद अब 66 रुपे 61 प्रति किलो कर दिये गए हैं बीदे पास दिन में सी एंजी 6 रुपे 60 प्रति किलो महंगी हो गई है जबकि पेट्रोल डीजल के भाव 16 दिन में 10 रुपे प्रति लीटर बढ़ चुके हैं जरता वाहन इंधन की कीमतों में लगतार हो रहे इजाफे से परिशान है पेट्रोल और डीजल के डावों में आज फिर इजाफा किया गया है दोनों ही वाहन इंधन की केमत में 80-80 पैसे प्रति लीटर का इजाफा किया गया इसके साथ ही राश्टराजधानी डिल्ली में पेट्रोल 105 रुपए 41 पैसे प्रति लीटर जबकि डीजल 96 रुपए 66 पैसे प्रति लीटर पहुँच गया है केंद्रे पेट्रोलियम और प्राकरतिक गैस मंत्री हरदीप सिंगपुरी ने तेल की बढ़ती कीमतों पर कहा कि अमेरिका कराड़ा समेट विक्षित देशों में एक साल में पेट्रोल के डाम 50 प्रतीशत तक बढ़े है जबकि भारत में केवल 5 प्रतीशत की बढ़ूतरी हुई है पिछले साल 4 नवंबर 2020 से लेकर 21 मार्च 2022 तक पेट्रोल और डीजल के दाम में कोई बदलाव नहीं हुआ था इसके बाद 22 मार्च 2022 से दोनों ही इंधनों के भाव बढ़ने का सिलसिला शुरू हुआ अब तक 16 दिन में 14 किष्टों में पेट्रोल और डीजल 10 रुबे प्रती लीटर महगा हो चुका है बतादे की स्थानिय करू के आधार पर राज्यों में पेट्रोल डीजल की कीमते अलग लग होती है पेट्रोल डीजल की महगाई से फिलाल राहत मिलने की कोई उमीद नहीं है एक्सपर्ट के मताबिक ओयल मार्केटिंग कमपनियों को अपने पिछले साल नुकसान की भरपाई के लिए पेट्रोल डीजल की कीमत में कुल 15 से 20 रुपे तक का इजाफा करना होगा बता देगी प्रति दिन सुबा 6 बजे पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बदलाव होता है सुबा 6 बजे से ही नई दरे लागू हो जाती है